जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्तुमित जैन YouTube चैनल में सो सात्यों स्टार्ड हो चुका है आज का इस सेशन सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तों जिन भी सात्यों ने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया अभी सर्च करें Self Study Classes ठीक है और सात्यों इस पर 2020 टेस्स सीरीज बिलकुल फिरी चलती है सपताह में दो दिन रवी बार और गुरु बार को ठीक है तो आप 2020 टेस्स सीरीज से जुड़ सकते है Self Study Classes में आप बिलकुल फिरी आपको डाउनलोड करना है Self Study Classes एप और दोस्तों पढ़ना है और एक और आपके लिए नया दोस्तों एप लांच किया गया है केवल हिंदी साहित के लिए आप हिंदी साहित का ये बाला एप आप डाउनलोड कर सकते है जिसमें आपको हिंदी साहित दोस्तों पढ़ना हो ठीक है तो जो भी हमारे साथी जूनियर एडेट की तैयारी कर रहे है तो एडेट जूनियर सुपर टैट के लिए 20 मॉडल पेपर हिंदी संबावित प्रशनों का संकलन किया है तो आप दोस्तों 20 मॉडल पेपर मात्र 350 में इसमें अडबी सर ले सकते हैं और अपने परेक्टिस कर सकते हैं साहित और दोस्तों हिंदी साहित की daily test series चलती है जिसकी validity एक बर्स रखी गई है रोज सुभाई एक test आपको मिलता है इसमें मात्राब 499 में दोस्तों एड़ी से ले सकते हैं और पूरा एक बर्स तक रोज एक test आपको दोस्तों लगाने को मिलेगा तो आप लगा सकते हो आज आपका पहला प्रश्न है कि भक्ति आंदोलन को इसायत की देन किसने माना है जल्दी से आपको बताना है कमेंट में लिखना है और लाइक कर देना है भक्ति आंदोलन को इसायत की देन किसने माना है यह आपको चैन करना है चेन करेंगे भक्ति आंदोलन को ईसाइत की देन मानने बाले जो विद्वान है वो विद्वान कौन है कौन बताएगा शब से पहले और सबसे पहले बताया है कि सर ईसाइत की जो देन माना है वो माना है किसने गिरियर सन ने किसने माना है गिरियर सन यानि आपका एक नमबर जो है वो बिलकुर सही हो जाएगा ये नमबर आपका राइट अंसर हो जाएगा सबी लोगों ने बताया है कमल जी राना जी योगेंद्री जी बहुत बढ़िया भक्ति काब्ब को भारतिय चिंता धारा का चिंतन धारा का दो सबीसे बनेगा बताये क्या हो जाएगा आपका राइट अंसर भक्ति काब्ब को भारतिय चिंतन धारा का श्वभाबिक बिकास किसने माना है प्रशन किरमांक टू का आंसर और टू में आपका उत्तर हो जाएगा हजारी प्रिसाद दोवेदी यानि कि आपका जो बी नमबर है वो बिलकुल शाई है बी नंबर आपका राइट आंसर है पराज़ाई के बाद ब्यक्ति अपनी आध्यात्मिक स्रेश्टा प्रदर्सित करना चाहता है यही मनोब्रती भक्ति आंदोलन का स्रोत है यह है कथन किसका है प्रश्न किरमांक तीन में आपको बताना है पराज़ा के बाद ब्यक्ति अपनी आध्यात्मिक स्रेश्टा प्रदर्सित करना चाहता है यही मनोब्रती भक्ति आंदोलन का स्रोत है यह कथन किसका है प्रश्न किरमांक तीन में आपको बताना है राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा तीन का बताएं और एक बार वीडियो को बताना है कि कथन है किसका और बहुत सारे लोगों ने बता दिया सी लेकिन इसका सही उत्तर है बाबु गुलावराय क्या है इसका सही उत्तर बाबु गुलावराय क्यानि कि आपका जो बी नंबर है दोस्तों बी नंबर आपका यहां पर सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ पनुसार उत्तर बताना है स्वरन काल और स्वरन योग में मतभेद नहीं करना यहां पर है ना यह क्वेस्टन जैसा पूछा गया है इसमें आप क्या उत्तर लगाओगे बताईए प्रशन किरमांक चार का आंसर तो स्वरन काल और स्वरन योग यहां पर मतभेद करना है दोस् अपकेपस एक तो गिरियर्सन भी दिया आपके पास और एक डाक्टर सियाम सुन्दर दास भी दिया है देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है बताएः और बहुत सारे लोगों ने बिल्कुछ सही आंसर बताया है कि सर स्वart ने काल कहा ता किसने गिरियर्सन ने लेकि अगर यहाँ पर स्वर्ण योग की जगा अगर काल होता तो आप जार्ज गिरियर्सन लगाते ठीक है जार्ज गिरियर्सन बोले काल के सामने गिरे गिरे तो गिरियर्सन है ना तो काल कहा किसने जार्ज गिरियर्सन ने योग कहा किसने से आम सुन्दर दास ने यहाँ पर आप का उतरस्टी नंबर बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है हिंदी साहित के इतियास में नामकरण की दृष्टी से कौन सा काल सबसे कम विबादा इस पद रहा है विबादा इस पद सबसे कम कौन सा काल रहा है प्रशन किरमांक पाँच में सभी साती एप को डाउनलोड कर लें एप इतियास में नामकरण की दृष्टी से कौन सा काल सबसे कम विबादा इस पद रहा है ये आपको बताना है प्रशन किरमांक पाँच में और पाँच का उत्तर आपका चला जाएगा भक्तिकाल यानि आपका डी नंबर बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है कम विबादा इस पद है बख्तिकाल बेरी गोड अंग्ले क्वेस्चन की ओर आते हैं दोस्तों अंगला क्वेस्चन आपको बताना है कि भक्ति को धर्म का रसात्मक रूप किसने कहा है कि प्रशन क्रमांक आपकाking आपकाँ छै है जबी साती चैन करेंगे जल्डी से नीच लिंक दिहरैंस अपका एक तो हिंदी साहित का आपका एप है और एक है दोस्तो आपका self study classes ठीक है तो भक्ती को धर्मकर रसात्मक रूप किस ने कहा ये प्रशने किरमांग के 6 का अंसर आपसे पूचा है और सभी लोगों ने बिलकुँ सही बताया कि सर आचार शुकले ने कहा यानि B नम्मर आपका बिलकुल शही है B नम्मर राइट आप्सर बेरी गॉड भक्ति काल को हिंदी साहित का स्वर्न योग कहा जाता है क्यों कि कहा जाता है बताइगा बताये सबी formally के बताएं बर्शने किरमांग को 7 का आंसर बताना है साथ का राइट आंसर क्या हो जाएगा भक्तिकाल को हिंदी साहित का स्वर्ण योग कहा जाता है क्यों कहा जाता है कि ये उत्तर आपको चेन करना है और यहाँ पर आपका उत्तर क्या होता है देखते हैं कौन कौन सही उत्तर बता पाता है यह है प्रश्ण आपका चैन करना है लाइक करना है सियर करना है और इस से असन से आपको जुड़ी रहना है और यहाँ पर आपने उत्तर बता दिया बी इस काल की रचनातियंत लोकप्रिये एवा मुतकरष्ट है यानि की बी नमबर आपका बिलकुल शाही है ठीक है बहुत ब असहाई एबम निरास मना इस्तिती से किसने जोड़ा है प्रश्ण किरमांक आठ में बताना है किसने जोड़ा है महापंडित राहुल सांकृत्याइन ने अचार हजारी पिरसाद दुवेदी ने राम चंदर शुकली ने या फिर नंद दुलारे बाचपई ने बताए बक्त आंदुलन को इसलामी आकर्मन से पराजित हिंदु जनता की असाई एबम निरास मना इस्तिती से किसने जोड़ा प्रश्ण किरमांक आठ का अंसर और आप लोगों का अंसर बिलकुल सही आ रहा है किसर इसमें अगर टिक लगाओगे तो आप राम चंदर शुकल लगा देना सी नंबर लगा देना जो कि आपका बिलकुल सही है बेरी गुड बहुत बढ़िया यहाँ पर आ जाते हैं भक्ती दिर्विड उपजी लाए रामानन्द के किसने कहा है यह आपको बताना है बताए चिंपा जी प्रश्ण किरमांक 9 और पी एस सी आ रहा है क्या चिंपा जी बताए यहाँ पर भक्ती द्राविड उपजी लाए रामानन्द प्रश्ण किरमांक 9 का अंसर और 9 में आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा भक्ती द्राविड उपजी लाए रामानन्द यह किसने कहा प्रश्ण किरमांक 9 में और 9 का सीधा अंसर आपका जा रहा है किसने ये कहा है किसने कबीर ने किसने कहा है कबीर यानि कि आपका जो D नंबर है यहाँ पर आपका D बिलकूर सही हो जाएगा रामा नुजाचार के गुरू कौन थे प्रशने किरमांक 10 रामा नुजाचार के गुरू बताना है आपको रामा नुजाचार के गुरू कौन थे ये आपका question है प्रशन किरमांक 10 में अपन को प्रशना अनुसार उत्तर बताना है तब आपका right answer यहाँ पर क्या हो जाता है बताए लाइक करना है सबी सातियों को share कर दो अपने मित्रों तक self study classes app download कर लो self study classes app download कर लेना है रामा नुजाचार की गुरू कौन थे तो उत्तर हो जाएगा यह नंबर यानि की काची पून कौन थे काची पून यह नंबर जन्हों ने बताया right answer किसके भक्ती परक गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है प्रश्ण किरमांग आपका ग्यारा है तो आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा ग्यारा नंबर का राइट आंसर बताना है लक्षमी जी और अभंग के नाम से जाना जाता है वो है दोस्तो कौन नाम देओ एक नमबर नामदेव बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया नामदेव आपका राइट अंसर हिंदी भक्ति काब का सुबारंब किसकी रचनाओं में माना गया है किसकी रचनाओं भक्ति काब का सुबारंब किसकी रचनाओं से माना गया बताएं अपन ने पढ़ा था दोस्तो कि कबीर के पहले रैदास और नामदेव आते नामदेव का जन्म बताईए कब हुआ था नामदेव का फटाक से बताना है और प्रश्न किरमान के बारा में आपक बता रहा है लेकिन यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा नामदेव यानी बी नमबर आपका बिलकुल शाही है जिन्होंने भी बताया है नामदेव का जन्म कब हुआ आपको कमेंट में लिखना है बताईए कब हुआ नामदेव का अपन ने पड़ा कि इनकी भक्ती परग्तों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है है ना और भक्ती काब का शुवारा में किसकी रचनाओ से माना गया तो नामदेव की खीक है बहुत बड़ी या दिब्बे प्रबंदम काब संकलन है दोस्तों तो बताईए किसका है दिब्बे प्रबंदम शबी लोग ब सर और तीरा का आपका उत्तर हो जाएगा कि सर कि आलबार भक्तों का काब संक्लन है दिब प्रबंदम ठीक है बहुत बड़िया यह शी नम्मर आपका सही हो जाएगा लेकिन आपको बताना है कि आलबार भक्तों की संक्या कितनी है आलबार भक्तों की संक्या कितनी है और आलब भक्तों का इनकी संख्या आपको बतानी है आलबार का साब्दे कर्थ भी आपको चेन करना है प्रशने किरमांग चौदा में राइट आंसर आपको बताना है सियर करना है सभी मित्रों को आलबार का साब्दे कर्थ क्या होता है प्रशने किरमांग का आपका चौदा है और चौ कुल शाहिए जी नमबर साही वेरी गौड निरगोण एबं सगोण दौन प्रकार की भक्ती का मुख लक्षण क्या है बताई आपको पता है भक्ति काल को दो काब धाराओं में बाटा गया था एक तो निरगोण और दूसरा सगोण फिर निरगोण को भी दो में बाटा गया औ सगोण एबं सगोण दौन प्रकार की भक्ती का जो मुख लक्षण है वो मुख लक्षण आपको चैन करना है प्रशन किरमांग 15 में सेल्प स्टेडी किलासे से एप डाउनलोड कर लो और हिंदी साहित के एप की नीचे लिंक दी है तो लिंक से आप जोड़ सकते हो जिन भी साथियों को डेली प्रेक्टिस सेट लगाना है अनके लिए कोर्स लांच किया गया डेली प्रेक्टिस का तो आप डेली प्रेक्टिस कर सकते हैं दोस्तों 499 में 365 दिन रोज एक टेस्ट आपको मिलेगा ठीक है यहाँ पर प्रशन किरमांग का आपका 15 है और 15 है भगबत वि नमालबार के गीतों का सबसे पहले संपादन किस ने किया नमालबार के गीतों का सबसे पहले संपादन किस ने किया पताए लोकेश जी संत एकनात ने नात मुनी ने ग्याने सुर ने या फिर नाम देव ने नमालबार के गीतों का सबसे पहले संपादन किस ने किया ये प्रश नमालबार यानि की जो बी नमबर है ये बी नमबर आपका सही हो जाएगा ठीक है ये नाथ मुनी ने किया है ठीक है बहुत बड़िया आलबार गायकों की शंक्या क्या थी आलबार गायकों की शंक्या कितनी थी तो आपने पहले ही बता दिया कि सर आलबार भक्तों की शंक्या और दोष्ट रामा नंदि के सिस्तियों की संख्या भी कितनी बारा ठीक है यह भी अपन को यात कर लेना अब आपको बताना है भारत भारती का रचनाकाल क्या है जल्दी से बताईये भारत भारती मेत्री शनगुप्ति की आर बार महीरा संत का न tätä नाम क्या है तो सबी को पता ह कि सर अंडाल है बिल्कुल सही answer d number ठीक है next है रामा नुजाचार ने किसकी उपासना पर जोर दिया प्रशने किरमांग को 19 का answer आपको चैन करना है प्रशने किरमांग को 19 में आपको बताना है राइट आंसर आपका क्या है बहुत बढ़ यह प्रशने है कि रामा नुजाचार किसकी उपासना पर जोर दिया आपने देखा होगा दोस्तों यहां पर दो मत सगोण काबधारा में दो मत प्रिगट होते हैं एक तो सगोण और एक निरगोण एक तो राम भक्ती साखा और दूसरी क्रश्न भक्ती साखा दोनों ही साखा हैं दोस्तों क्या मानती हैं विश्रू का उतार मानते हैं और क्रशन भक्ती साखा बाले क्रशन को विश्णू का उतार मानते हैं ठीक है तो रामा नुजचार ने किसकी उपासना पर जोड़ दिया तो उत्तर हो जाएगा विश्णू की यानि कि आपका ये नम्मर बिलकुल शाहिए ठीक है अब दूत किसे कहते हैं अब दूत किसे कहते प्रशन किरमांग को बीस का अंसर बताना है अब दूत किसे कहते अरोन राजपुझ जी प्रशन किरमांग 20 में डाइट करना है सियर कर देना अपने मित्रों को मदवाचार के अनुयाईयों को निमबार्क के बेरागियों को रामा नंद के बेरागियों को यानि की बीस नंबर है और बीस में आपको चेन करना है और आपका उत्तर है कि सर अब दूत पूचा है आपने तो ये कहा जाता है किसे कहा जाता है बीस में अनिल कुमार जी बहुत बड़ी आंसर रामा नंद के बैरागियों को यानि आपका सी नंबर बिलकुल शही है यह रामा नंद ने नारायण और लच्मी के स्थान पर किसकी उपासना पर जोड दिया जब हम भक्ती काल पढ़ रहे हैं तो भक्ती काल में भक्ती ही होगी ठीक है प्रशने किरमांक 21 है आपका 21 में आपको चैन करना है कि रामा नंद ने नारायण और लच्मी के स्थान पर कि कि उपासना पर जोर दिया प्रश्न किरमांग का आपका ट्वंटी बन है और ट्वंटी बन में आपका सीधा आंसर जा रहा है कि सर सीता राम की उपासना पर यानी सी आपका सीता राम बिलकुल शही है सीता राम आपका राइट आंसर है ठीक है बैरी गोड योग साधना के प् प्रश्ण किरमांग का आपका दोस्तों 22 है 22 को आपको चैन करना है लाइक करना है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर योग साधना के आधी प्रबरता को राधी गुरु जो माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं जल्दी से बताएं आपका राइट आंसर जारा कि सर बो जान माने जाते हैं सेयो यानि कि आपका डी नंबर जो है डी आप लोग लगा रहे हैं तो बिलकूँ सही है पंकश कुमार जी ठीक है कौन माने जाते है राधी गुरु पूचा गया प्रश्ण को थोड़ा सा पढ़ना है आप लोगों को नहीं तो इतना बस पढ़ दो योग के पुछा is तो आरподि गुरु उर्फ माने जाते हैं याने की बहुत सारे लोग कंफूज यह नंबर में लगा दिया आपको डि लगाना था ठीक है आपको अगर कोछा जाता दोस्तो नाथ पंत के प्रवर्तक कौन है नाथ मत के प्रवर्तक कौन है तो आप गोरक नाथ लगाते लेकिन यहाँ पर आदी गुरु आपसे पूचा गया तो आपको स्यो लगाना है है ना आपको संत मत का महत तो इसलिए है क्योंकि वे मानते हैं क्या मानते हैं 23 का अं सास्त्रिय ज्यान का महत्त यानि की प्रस्ण आपका 23 है 23 में आपको चैन करना है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर की स्वर को मिलाने बाला गुरू है यानि बी नम्मर आपका सही हो जाएगा संत मत्त का महत्त श्रिय है क्योंकि वे मानते हैं की स्वर को मिलाने बाला कौन है गुरू है यानि B नमबर आपका राइट आंसर नीमा किस कभी की माता का नाम था नीमा किस कभी की माता का नाम था बहुत अच्छा कॉस्चन है सभी से बनेगा 24 में लाइक करते चलें सभी साती और 24 का आंसर बताना है इस किलास को अटेंड करें रोज आप लोग 24 में आपको चेन करना है और 24 में आपका है किसर कभी दास की माता का नाम था नीमा लेकिन प्रस ने अहीं तक नीरो का दोस्तो आपको ये भी बताना कि कभी दास का जन्म कब हुआ और कहां पर हुआ मृत्यू कहां पर हुई ये तीन कॉस्चन और साथ में बताना है उत्तर भारत में बै कल पनुसर आपको चैन करना है प्रश्न किरमांक 25 में संस्थापक पूचा गया दोस्तों तो संस्थापक में आप क्या उत्तर लगाओगे उत्तर भारत में बैश्नाव भक्ति के संस्थापक कौन है आपको चैन करना है 25 में और 25 में आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा र रामानुज है ना और रामानुज संस्तापक हैं और दोस्तों आपको पता है कि उत्तर भारत में राम भक्ति साका को जो फैलाने वाले थे प्रिचार करने वाले थे वो कौन थे रामानंद यहां तो आपका उत्तर बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा नेक्स्ट है निरगु निरगुन भक्ति का आदी स्रोत क्या है यह आपसी क्वेश्चन पूछा गया है तो सभी लोग बताएंगे 26 में और 26 का आपका सीधा आंसर जा रहा है किसा निरगुन भक्ति का आदी स्रोत जो माना जाता है वो माना जाता है सुईता सुईतर उपनिसद यानि आपका जो ड ही है वो बिल्कुल शही है ये नमबर राइट अंसर बेरी गोड इसमार्त संप्रदाएक की प्रबरतक संस्थापक क्वोंति पूच्चन पूचा गया smart है ना smart smart देखते ना कुछ लोग यहां पर smart दिया है अब smart को अपन smart पर लेंगे अब smart अगर को बनना है तो क्या करोगे क्या करोगे बताइए उदय आदाओ जी प्रश्न किरमांग 27 में इसमार्ट बनना है तो क्या करना है वो लिस्तर संकर जी की पूजा करेंगे वहां से आसीरबाद आएगा तो हम इसमार्ट बन जाएंगे बुद्धी मिल जाएगी तो यहां पर संकर संप्रदाई कहां से संबंदे थे पंच सका और बारकरी संप्रदाई कहां से संबंदे थे सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और बहुत अच्छा क्वेस्चन आप से पूछा गया है कि सास्ता पूजक संप्रदाई सास्ता सास्ता से वनेगा सस्ता सस्ता से क्या वनेगा बोले सस्ता है करेला करेला क्या है सस्ता है तो करेला से सस्ता हो जाएगा सास्ता पूजक संप्रदाए केरल ठीक है सहजिया संप्रदाए आप से पूचा गया तो सहजिया याद रख़े ना बोले सर बंगला सहज में नहीं मिलता कि मिल जाता है कि बोले आपका सपना क्या है ब मोटरकार होना च्याई है न तुब बोले बंगला सहज में नहीं मिलता तो याद रखड़ी ना सहज या संप्रदाए कहां से संबंदgili देते हैं तो आपका उत्तर हो जाएगा उत्तर हो होते हैं जब आप विपत्ती में होते हैं तो पांच सका ओड़ जाते हैं गायब हो जाते हैं ठीक है बारकरी संप्रदाए महरास्ट बोले महरास्ट बार करता है ठीक है तो इसको याद रखते ना सास्ता पूजक संप्रदाए केरल से सहजिया संप्रदाए बंगाल से पंच सक में विभाजित करने बाले बिद्वान कोने ग्यानासराई और प्रेमासराई बताईए 29 का आंसर बताना है 29 में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा लाइक करते हुए अपने मित्रों तक सेयर करिए और दोस्तों बने रहिए ऐसी ही अनेको ट्रेक आपको मैं बताऊंगा न 29 का आंसर बताना है और आपको पता है कि सर ये निर्गुन काबदारा को जो ज्यान सरी साका और प्रेमासराई साका में बाटा है वो बाटा है किसने राम चंद्र सुकुलिने डी नम्मर आपका बिलको सही है ठीक है अब आपको यहाँ पर बताना कि साधना के चेतर में जो रहस बाद है ये कथन किसका है ये कथन आपको बताना ये चार विकल्प है आपके है ना आपको चैन करना है ये कथन किसका है अचार सुकल का अचार हजारी पर साथ दुवेदी का खुरेशी जी महापंडित राहुल सांकृत त्याइन का या फिर पदो मिलाल उन्ना अलाल बक और आपको पता है कि ये आपका उत्तर हो जाएगा कि सर एक अतन है अपने राम चंदर शुकल का ये नमबर आपका बिलकुर शही है ये नमबर राइट अंसर विश्णू का सरप्रतम उल्लेक कहां मिलता है बहुत बड़ याज प्रेश्ण है विश्णू का सबसे पहले उल्ल से लेक कहां मिलता है वो भी आपको बताना है प्रस्ण किरमंग 30 बन है अच्छा कुस्चन आया है या जूर वेद में अथरवेद में रिग बैद में या फिर साम बेद में 30 बन का अंसर और आपका सीधा अंसर कहां जा रहा है देखते हैं कौन कौन सफल होता है इस तो जल्दी बताओ बैस्नाव धर्म के संस्तापकों में नहीं है तो कौन नहीं है बैस्नाव धर्म के संस्तापकों में कौन नहीं है प्रशन किरमांग को 32 का अंसर बताना है बैस्नाव संप्रदाए आपको यहाँ पर प्रशन किरमांग 32 का अंसर बताना है और 32 में आपका रा मानुजाचार हैं है ना इन्होंने स्री संप्रदाई की स्तापना की ती विसिष्टा दोईतबाद की प्रवर्तक माने जाते हैं मदवाचार की बात करें तो ये दोईतबाद की दोस्तों प्रवर्तक माने जाते हैं निमबार्क की बात करें तो ये दोईता दोईतबाद के मान जाते हैं और दोईता दोईत बाद यानि कि उसे सनक संप्रदाई भी कहा जाता और यही सनक संप्रदाई आपकी TGT में पूछा था कि सनक संप्रदाई की प्रबरतक कुन है तो आप मैंने आपको बताया था कि निम्बू देत देत ठक गए पड़ोसी को देत देत से दोईता अब निम्बू को अगर पड़ोसी को नहीं दोगे तो पड़ोसी सनक जाएगा सनक जाएगा तो सनक संपरदाए निम्बार कियात कर लेना भक्ति आंदोलन का सुत्रपात उत्तर भारत में ना होकर दक्षन भारत में हुआ था इसके मूल कारण में कौन सा कथन सत्य है जरू कर दें और नीचे लिंक दी है हिंदी साहित की एप की तो एप डाउनलूट कर लें 33 का आंसर आपको चेन करना है पूर आपका उत्तर जा रहा है किसर यहां पर दक्षिन भारत पूर्टा क्या था निरापद था निरापद था तो एक नंबर आपका सही हो जाएगा ये नंबर आपका राइट आंसर है बहुत बड़ी आंसर ठीक है बैरी गोड आंसर ये कथन सत्य है एक नंबर आपका बैरी गोड अदोएत दरसन या अदोएत बाद के प्रबड़त कोन है प्रश्न किरमांग 34 अदोएत बाद के प्रबड़त कोन माने जाते हैं ये आपको बता करना है यहाँ पर अदोयत बाद के प्रबर्त कोन है अपन ने पढ़ा था कि सर संकर क्या है अदुत्तिये हैं कि नहीं अदुत्तिये हैं ठीक है अदुत्तिये हैं तो अदुत्तिये से क्या हो जाएगा अदोयत अदोयत बाद और अदोयत बाद के दोस्तों अचार संकराचार मान जाते हैं यानि कि आपका यहाँ पर डी नंबर अदोयत बाद का पूचा है अदोयत बाद के शंकराचार अदोयत बाद के संकराचार बहुत बढ़िया सूची एक से सूची दो को मिलान करिए यहाँ पर आपसे दिया है सुध्धा दोईतबाद के प्रवर्तक कौन है यह आपको बताना अदोईतबाद के कौन है बिसिष्टा दोईतबाद के कौन कौन कौस्चन पूछा ही जाता है तो आपको पता होगा कि सुध्धा दोईतबाद के बल्लबाचार बिलकुल शाही है अ अदोएत अदुत्य कोँआने संकर तो संकराचार, विसिष्ट कोँआने राम तो रामानुजाचार, दोएत बाद मदबाचार ठीक है, यहां से question आता है, अदोएत बाद के प्रबर्ता काचार संकर को कुछ पुरान पंतियों ने प्रचन बोद्य कहा था, क्यों की, क्यों कहा 36 का अंसर बताईए उत्तर क्या हो जाएगा उसमें शबी लोग बताएंगे प्रशन किरमांग 36 का अंसर अद्वेत बाद के प्रवरता का चार संकर को कुछ पुरान पंथियों ने प्रचन बोध्य कहा था क्यों कहा था एक वेस्चन आपको बताना है 36 का आंसर आपको चैन करन है और बहुत ही बढ़िया है दोस्तों बताएं 36 का अंसर और लाइक करना है अपने मित्रों तक सेयर कर देना है दोस्तों और जिन भी सातियों को एड़ेट जुनियर का मौडल पेपर हिंदी नंबर 100 का मौडल पेपर प्रेक्टिस करना है वो 350 में सेल्प इस्टेडी क्लास इसमें आप मौडल पेपर में 80 सेल ले सकते हैं और यहाँ पर 36 का अंसर है तो यहाँ पर आपका डी नंबर सही है कि बोध धर में सभी मनों से समान है संक्राचार ने इसी कानूकरण किया था यानि कि आपका जो डी नंबर है वो बिलको शही है ठीक है अदो इतबाद के अन अनुसार क्या सही है अदो इतबाद मैंने आपको कई बार पढ़ाया है दोस्तों नीरेच कुमार जी पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया अदो इतबाद अदो इतबाद के अनुसार क्या है गलत नहीं होना चाहिए पताइए क्या राइट अंसर है 37 का अंसर प्रमोत सैनी जी अदोइतवात के अनुसार जीव और ब्रह्मा एक हैं यानि कि ये नम्मर आपका बिलकुर सही है ये नम्मर आपका राइट अंसर हो जाएगा उसके बाद थोड़ा सा आते हैं यहां बहां देखते हैं और पूछते हैं कि भक्ति आंदोलन को दक्षन से उत्तर भारत लाने का स स्रे किसे है ये आपको बताना है शबी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा प्रशन किरमांक थर्टी एट में आपको चैन करना है और थर्टी एट में बक्ति आंदोलन को दक्षन से उत्तर भारत लाने का स्रे किसको है उत्तर क्या हो जाएगा यहां पर सभी को ते निर्गुन पंती थे यानि कि रामानंद सगुन ते और सगुन भक्तिधारा के इस रामानंद के सिस्यों में दोस्तो निर्गुन पंती भी थे है ना हरीदासी संप्रदाय के प्रवर्टक कौन है हरीदासी संप्रदाय बहुत बढ़िया क्वेस्चन आपसे पूछा गया ह कौन कौन सही उत्तर बताएगा और इस हरीदासी संपरदाय को और किस नाम से जाना जाता है ये भी कॉस्चन आपको बताना है प्रेशन किरमांक 49 का आपको चैन करना है लाइक कर देना है आपको सेर करना है हरीदासी संपरदाय के प्रबरता कौन है और इस हरिदासी संप्रदाय को और किस नाम से जाना जाता है ये भी आपको बताना है और यहाँ पर तो आपका हो जाएगा कि सर्व हरिदासी संप्रदाय यानि कि उत्तर क्या हो जाएगा सबी लोग बताएंगे यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा स्वामी हरिदास ठीक है यह हरिदासी संप्रदाय के प्रबर्तक माने जाते हैं दोस्तों इनको अपन को याद करना है कुछ बिद्वान हित हरीबंस को भी मानते हैं लेकिन इनके नाम पर स्वामी हरिदास के नाम पर यह हरिदासी पड़ा था है ना यहां पर आपका उत्तर एक नम्मर बिल्कुल सही हो जाता है अंगला कोस्चन है बैसना उधर्म के चार प्रमो काचारियों में से किसने अपने सिद्दान्तों में भक्ति और ज्यान का समुच्च्य माना है पताएं प्रश्ण किरमांक 40 40 का आंसर आपको चैन करना है और यहां पर बहुत बढ़िया आंसर आया है कि सर इसे ट्टी संप्रदाई भी कहा जाता है और इसे सकी संप्रदाई भी कहा जाता है ठीक है बैसना उधर्म के चार प्रमो काचारों में से किसने अपने सिद्दान्तों में भक्ति और ज्यान का सम चैमाना है तो बताइए प्रश्न किरमांग 40, 40 का राइट आंसर आपको चैन करना है, लाइक करना है अपने मितनोता को और सेल्फ स्टेडी किलासे से आपको डाउनलोट करना है, यहाँ पर तो आपका रामानुज बिलको सही हो जाएगा, रामानुज अचार जो की स्री संपर संपरदाय के प्रबर्तक हैं, अदोयत बाद के प्रबर्तक हैं, रामानुज अचार की परंपरा में भी रामानंद हुए दोस्तों है ना, और रामानंद के बाद तुलिसी कभी रादे बहुत सारे हुए हैं, तो यह आपका एक नंबर आपको याद रख्टे ना, रामानु में आपको रामाबत संपरदाय पूछा गया और रामाबत में आपने बता दिया कि सर बी नंबर लगा दो रामा नंद लगा दो कोई हरजा नहीं है बारकरी संपरदाय पूछा गया इसके प्रबर्तक कौन है बारकरी संप्रदाय पूचा गया इसके प्रवर्ता कौन है यहाँ पर आपको बिकल्प अनुसार उत्तर लगाना है दोस्तो 42 का अंसर बिकल्प अनुसार आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा 42 में आप चैन बताएंगे कहीं कहीं बारकरी संप्रदाई यहाँ पर बिकल्प में आपको पुंडलिक नहीं दिया है दोस्तों लेकिन यहाँ पर आपको बिकल्प अनुसार अगर उत्तर लगाने को बोला जाए तो आप लोग क्या उत्तर लगाएंगे बताव उत्तर लगाना है आपको संत ग्याने सुर संत ग्याने सुर यानि कि सी नंबर ठीक है तो सी नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुल शही है ग्याने सुर आपका right answer हो जाएगा स्री संपरदाय के प्रबरता काचार कौन है बहुत अच्छा कोश्चन है मैंने आपको कई बार बता चुके इसी किलास में तो बताईए त्री सम्प्रदाई के प्रबर्ता काचार कौन है? like करना है share करना है लगे रहना है दोस्तो practice करने के लिए practice करने के लिए लगे रहना है और self study classes एप download कर लेना आँगे आने वाले rps ci exam है ना और दोस्तो master qader exam hp tate h tate आज़ दी exam के लिए हिंदी साहित का service rest self study classes जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं है ना ली नमबर रामानुज अचार बैरिगोड बी राइट अंसर बैरिगोड रुद्र संप्रदाय पूचा गया रुद्र तो रुद्र संप्रदाय के प्रबर्तक कौन है अच्छा question है रुद्र संप्रदाय पूचा भी जाता है दोस्तों और रुद्र संप्रदाय के प्रबर् ऊचोगे तो टिक भी लगा दे ना विष्णु स्वामी, विष्णु स्वामी, C number औसira बेरी गोट, C number जम्बनात ने अपने मत का परिचार करने के लिए किसे समप्रदाय की स्थापना की, पैपटालीस, बताएं, जम्बनात ने अपने मत का प्रचार करने के लिए किसे संप्रदाय की स्थापना की ये पैटालीस वा प्रस्न है लाइक कर दिना है एक बार और पैटालीस में आपको चैन करना है और सीधा आंसर जा रहा है कि सर बिश्व में जंब जाओ बिश्व नोई शंप्रदाय बिश्व नोई शंप्रदाय क सुरसुरा पदमा बती नरहरी पीपा भावानंद रियदास धन्ना सैन सुरसरी और घरहरी है ना ये रामानंद के सिस्चियों की एह सूची किस काब गरंत में हैं ये सूची किस काब गरंत में हैं बताएए अनंता अनंद कबीर सुखा सुरसरा अलग-अलग प्रकार से रामान अंसर बताना है और उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा भक्तमाल भक्तमाल पूछा बैरी गोड भक्तमाल में ये दोस्त वरंतारंद कबीर सुखास और सुरा पदमा बतीन का बरनन है लेकिन भक्तमाल का रचना काल क्या है और रचना कार कौन है ये भी आपको बताना है जल्दी बताओ कबीर की बाणी का संग्रा है बीजक कहलाता इसके कितने भाग हैं बीजक के कितने भाग हैं बताइए बीजक के कितने भाग हैं 47 का अंसर बीजक के कितने भाग हैं दो तीन चार या फिर पाँच यानि की 47 नंबर में आपको चैन करना है और सीधा अं बिल्कुल शही है, ठीक है, बीजक में भाग तीन हैं, कौन-कौन से हैं, वो भी आपको बताना, दोस्तों, यहां पर आपका उत्तर है कि भक्तिकाल की समय सीमा क्या है, भक्तिकाल की समय सीमा आपको बताना है, संबत में दिया है, तो संबत में आपको चेन करना है, साकी सबत बहुत वड़िया आंसर सभी लोग बताएंगे राइट आंसर 48 में आपको चेहन करना है भक्तिकाल की शमय शीमा क्या है 48 में 48 में बताईए राइट आंसर और सभी को पता है कि सरसंबत 1375 से लेकर के 1700 का जो काल है ये माना जाता है भक्तिकाल ठीक है बैरी गोड आंसर सभी सातियों के लिए धनबाद सभी साती दोस्तो ये प्ले स्टोर में जाके सेल्फ स्टडी के लासे इसका एप डाउनलोड कर लें यहाँ पर सब्ता में दो दिन टेस्ट सीरिज होती है बिलकुल फिरी और डेली टेस्ट सीरिज होती है जिसमें एडवी से लेना है तो 400 99 डे दोस्तो इसमें अडवी से लेकर के अध्यन कर सकते हैं ठीक है साती ये डेली टेस्ट सीरिज चल लई है एक बरस की बैले डिटी के साथ रोज सुबाए 8 बज़े एक टेस्ट आपके लिए आता है आपको वो हल करना होता है ठीक है ये हिंदी साहित का एक एप लांच किया ग तो आप किसी भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं चाहे आप RPSC की तैयारी में लग गए हैं चाहे आप दोस्तो जूनियर एडेट की तैयारी में लग गए हैं चाहे आप LTE ग्रेट की तैयारी में लगे हैं TGT PGT तैयारी में लगे हैं मास्टर कडर या फिर दोस्तो आप HP T एक्जाम में लगे हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा यह आउसर आता है इस से आप लोग जुड़ें कमल दीप जी रितिका बवीता दार्सु जी शंगीता जी सुर्वी सत्य जी ठीक है दार्सु जी चाया दुवेदी जी सभी सातियों को धन्नबाद आप लोग लाइक क कुमार जी ठीक है और लगे रहें दोस्तों तैयारी में लग जाएं प्रैक्टिस सेट चालू कर दें प्रैक्टिस लगाएं रोज अच्छा प्रैक्टिस आप लोगों का हो जाएगा नर्वदा गुपता जी सुगंदा जी ठीक है बिवेक जी बहुत बढ़िया विश्वा सात्यों को धन्वात सेयर करती रहें अपने मित्रों तक और दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही जै हिन